नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है आपका एक बार फिर से। और आज 150 एमसीक्यू लेकर आए हैं जो कि पीसीएस लेवल के हैं। पीसीएस लेवल के ये एमसीक्यू होंगे और ये आपके आने वाली सभी भर्ती के लिए इम्पोर्टेंट है। अगर आप इस परीक्षा में, इस एग्ज़ाम में, इस पेपर में अगर आप 90 प्लस ले आते हो तो उत्तराखंड में कोई भी एग्ज़ाम आप आसानी से क्रैक कर लोगे, क्योंकि इसके अंदर आपको जीएस के एमसीक्यू मिलेंगे और इसके अलावा उत्तराखंड के स्पेशल एमसीक्यू मिलेंगे और साथ में करंट से रिलेटेड एमसीक्यू भी मिलेंगे। तो ज़्यादा देर न करते हुए शुरू कर लेते हैं। और आप लोगों को क्या करना है, हमेशा की तरह अटैम्प्ट करना है और अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बताना है कितना स्कोर आप कर पा रहे हो। ये थोड़ा ईजी नहीं है, मॉडरेट टू टफ लेवल का ये पेपर है, तो आप लोग बने रहिए वीडियो में और अपना स्कोर ज़रूर बताएं अंत में। तो सबसे पहला प्रश्न हमारे पास, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अल्फांसो को भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। और दूसरा कथन है, फ्रांसिस्को डी अल्मीडा की नीति को शांत जल की नीति कहा जाता है। तो दोनों ही कथन हमारे सही है। अल्फांसो को ही पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है और फ्रांसिस्को डी अल्मीडा की जो नीति है उसे शांत जल की नीति भी कहा जाता है। तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए और एक और दो दोनों। अगला प्रश्न देखिए, भारत में फ्रांसीसियों की पहली कोठी निम्नलिखित में से कहाँ स्थापित की गई? तो फ्रांसीसियों की पहली कोठी बतानी है, इनमें से कहाँ स्थापित की गई? तो ये की गई थी सूरत में। थोड़ा सा हम फास्ट चलेंगे क्योंकि क्वेश्चन ज़्यादा है, टाइम ज़्यादा लगेगा, तो थोड़ा सा फास्ट हम चलेंगे इसमें। अगला प्रश्न देखिए, अहमद शाह अब्दाली ने निम्नलिखित में से किस जाट शासक को राजा की उपाधि दी थी? तो अहमद शाह अब्दाली ने बदन सिंह को राजा की उपाधि दी थी। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, भैरववाल की संधि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो कथन देख सकते हैं यहाँ पर, पहला कथन है, जिंदन को अड़तालीस हजार रुपये वार्षिक पेंशन दी गई और लाहौर में एक स्थायी अंग्रेजी फौज रखने को स्वीकृति प्रदान की गई। तो दोनों कथनों में से कूट की सहायता से चुनना है सही उत्तर, और सही उत्तर हमारा है ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं भैरववाल की संधि के संदर्भ में। अगला प्रश्न देखिए, पुरंदर की संधि निम्नलिखित में से किस वर्ष हुई थी? पुरंदर की संधि बतानी है किस वर्ष हुई थी। सही उत्तर आपका है सोलह सौ पैंसठ में हुई थी पुरंदर की संधि। अगला प्रश्न देखिए, सूती वस्त्र की पहली मिल यानी सूती वस्त्र का पहला कारखाना कहाँ स्थापित हुआ था? तो ये आसान सा प्रश्न हो गया, कलकत्ता में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व निम्नलिखित में से किस नेता द्वारा किया गया था? ये भी आसान सा प्रश्न है, सरदार वल्लभ भाई पटेल बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किया था। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, ब्रिटिश सरकार द्वारा स्थापित प्रथम समाचार एजेंसी निम्नलिखित में से कौन है? तो ब्रिटिश सरकार द्वारा जो स्थापित है प्रथम समाचार एजेंसी, उसका नाम बताना है। सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राइटर। अगला देखिए, दिग्दर्शन नामक पत्रिका का प्रकाशन किस भाषा में किया गया था? तो ये दिग्दर्शन नामक जो पत्रिका है ये बांग्ला भाषा की पत्रिका है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक के समय सल्तनत की राजधानी निम्नलिखित में से कहाँ थी? कुतुबुद्दीन ऐबक के समय राजधानी थी लाहौर में। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा।
सल्तनत काल में 40 दल, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 40 दल की स्थापना निम्नलिखित में से किस शासक ने की थी? तो 40 दल की स्थापना करने वाला इल्तुतमिश था, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा इसका। सल्तनत काल में आरिज विभाग की स्थापना निम्नलिखित में से किस शासक ने की थी? तो ये शासक होगा, किस शासक ने किया था? तो सही उत्तर इसका बलबन है, आरिज विभाग की स्थापना। और आरिज विभाग जो होता है ये एक तरह से सैन्य, सैन्य प्रमुख एक तरह से होते हैं इसमें, तो सेना से संबंधित ये विभाग था। अगला प्रश्न देखिए, पुरापाषाण काल के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है यहाँ पर, पुरापाषाण कालीन मानव को कृषि का ज्ञान था। और दूसरा कथन है, पुरापाषाण काल के मानव आखेटक और खाद्य संग्राहक थे। तो इनमें से सही उत्तर हमें चुनना है। तो पुरापाषाण काल के मानव को आखेटक एवं खाद्य संग्राहक कहते थे, ये बात बिल्कुल सही है। और पुरापाषाण कालीन मानव को कृषि का ज्ञान नहीं था, तो पहला वाला गलत हो गया। तो यानी सही उत्तर हो गया आपका केवल कथन दो सही है। अगला प्रश्न देखिए, ताम्रपाषाण संस्कृति के महत्व के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? इस काल में कृषक समुदाय का गठन हुआ, ये भी सही है। भारतीय ग्रामीण समाज की शुरुआत हुई थी और इस काल में मिट्टी के गारे से आयताकार घर बनाए जाते थे, ये सभी के सभी सही हैं, ऑप्शन नंबर डी। हड़प्पा सभ्यता में विशाल स्नानागार निम्नलिखित में से किस स्थल से प्राप्त हुआ? तो ये तो सभी को पता है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ था। अगला प्रश्न देखिए, वैदिक साहित्य ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? यह भी आसान सा प्रश्न है, सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, 10 मंडल। उत्तर वैदिक काल के महाजनपदों का उल्लेख किस बौद्ध ग्रंथ में किया गया है? तो बौद्ध ग्रंथ जो अंगुत्तर निकाय है इसमें 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। अगला प्रश्न देखिए, अशोक के किस शिलालेख में जीव हत्या निषेध के बारे में उल्लेख किया गया है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रथम लेख में अशोक के प्रथम जो शिलालेख है उसमें वर्णन किया गया है कि जीव हत्या निषेध हो, यानी पशुओं की हत्या नहीं होनी चाहिए। अगला प्रश्न देखिए, अशोक के किस शिलालेख में जीव हत्या निषेध के बारे में उल्लेख किया गया है? तो ये हमने देख लिया, प्रथम शिलालेख है। गुप्त काल के ध्रुव शर्मा नामक ब्राह्मण द्वारा धर्म संघ बनाए जाने का उल्लेख किस अभिलेख से प्राप्त हुआ है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है आपका बिलसड़ अभिलेख, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? संगीत रत्नाकर सारंगदेव, मान कौतूहल मान सिंह और राग विबोध सोमनाथ और राग तरंगिणी औरंगजेब। यानी इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी है, राग तरंगिणी औरंगजेब से संबंधित नहीं है। अगला देखिए, दूसरा फिर से सुमेलित करना है यहाँ पर, शम्सी ईदगाह बदायूं, अतकरीन का दरवाज़ा नागौर, अलाई दरवाज़ा दिल्ली, होशंगाबाद का मकबरा अजमेर। तो होशंगाबाद का मकबरा अजमेर में नहीं, ये मध्य प्रदेश में है। अगला प्रश्न देखिए, कालिंजर पर आक्रमण हुमायूं ने किस वर्ष किया था? तो कालिंजर पर हुमायूं ने आक्रमण किया था आपका 1531 में, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए, अकबर ने फतेहपुर सीकरी की स्थापना में से निम्न में से किस वर्ष की थी? अकबर ने फतेहपुर सीकरी की स्थापना, ये इंपॉर्टेंट है, फतेहपुर सीकरी विजय के अवसर पर करी थी, तो सही उत्तर इसका है 1573, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस मुगल कालीन व्यक्ति को शाह बुलंद इकबाल की उपाधि दी गई थी? शाह बुलंद इकबाल की उपाधि जो दी गई थी ये दी गई थी दारा शिकोह को, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। नस्क प्रणाली का आरंभ निम्नलिखित में से किसने किया था? तो नस्क प्रणाली का आरंभ किया था शिहाबुद्दीन अहमद ने, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह, तो ज्योग्राफी से रिलेटेड एमसीक्यू अब आगे, सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह निम्नलिखित में से कौन सा है? तो आसान सा प्रश्न है, बुध जो है सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह हो गया। सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह, सबसे बड़ा ग्रह आपका बृहस्पति हो गया, ऑप्शन नंबर बी। कर्क रेखा निम्नलिखित में से किन देशों से होकर नहीं गुजरती है? तो यहाँ पर देखिए ताइवान हो गया, चीन हो गया, म्यांमार हो गया, इंडिया हो गया, बांग्लादेश हो गया, इन सबसे जो है कर्क रेखा होकर गुजरती है, चिली से नहीं गुजरती है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ग्रेनाइट का निर्माण निम्नलिखित में से किस चट्टान की नमी परत से होता है? ग्रेनाइट का निर्माण होता है आपका आग्नेय चट्टान की नमी परत से, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से प्रसुप्त ज्वालामुखी का कौन सा उदाहरण है? तो इनमें से प्रसुप्त ज्वालामुखी का उदाहरण है फ्यूजियामा, और कहाँ है? तो ये जापान में है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखिए, धुआरों की घाटी निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट है, धुआरों की घाटी स्थित है आपका अलास्का में, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत अवशिष्ट पर्वत नहीं है? तो इनमें से देखिए राजमहल हो गया, अरावली हो गया, सतपुड़ा हो गया, ये सब क्या है? अवशिष्ट पर्वत हैं। और अगर बात की जाए वासजेस पर्वत जो है ये अवशिष्ट नहीं है बल्कि ये ब्लॉक माउंटेन है, तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखिए, लोएस मैदान का निर्माण निम्नलिखित में से किन के किन के माध्यम से होता है? किसके माध्यम से होता है? तो लोएस मैदान का निर्माण होता है हवा द्वारा उड़ाकर लाई गई मिट्टी व बालू के कणों से, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी उष्णकटिबंधीय घास भूमि है? उष्णकटिबंधीय घास भूमि इनमें से बताना है। सही उत्तर आपका है कंपोज, जो कि ब्राजील में है, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। अफ्रीका को एशिया से पृथक करता है, तो कौन सी जल संधि है जो अफ्रीका को एशिया से पृथक करती है? सही उत्तर है आपका बाबा अल मंदेब जल संधि, और जिब्राल्टर जल संधि जो है यूरोप से पृथक करती है। अगला प्रश्न देखिए, भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु है, तो भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट हो गया, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। सिपकिला दर्रा किस भारतीय शहर को तिब्बत से जोड़ता है? तो सिपकिला जो दर्रा है आपका एचपी में, ये कौन से भारतीय शहर को, तो शिमला को जोड़ता है, किससे? तिब्बत से।
तो इनमें से आप देख सकते हैं वैसे भी शिमला का एक ही शहर, एचपी का एक ही शहर उसमें है, श्रीनगर आपका जे एंड के में हो गया, लेह हो गया और रुद्रप्रयाग आपका उत्तराखंड में हो गया। महाभारत श्रेणी हिमालय के किस भाग में स्थित है? महाभारत श्रेणी बताना है हिमालय के किस भाग में, तो ये लघु हिमालय में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है, नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी जो है वो कौन सी है? डोडा बेटा है। Option number A correct answer हो जाएगा। अगला देखिए, ताप्ती की सहायक नदी बतानी है। ताप्ती की सहायक नदी इनमें से पूर्णा नदी है। अगला प्रश्न देखिए, चूलिया जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? चूलिया जलप्रपात आपका स्थित है चंबल नदी पर। चा से चूलिया और चा से चंबल, ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? सबसे पहले देखिए, कुटीर उद्योग बोर्ड 1948, केंद्रीय सिल्क बोर्ड 1949, लघु उद्योग बोर्ड 1954, अखिल भारतीय हस्तकला बोर्ड 1958। सही उत्तर इसका है अखिल भारतीय हस्तकला बोर्ड की स्थापना 1958 में नहीं बल्कि 1952 में हुई थी, उन्नीस सौ बावन में हुई थी। तो सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी है, यह सुमेलित नहीं है। बाकी सब सही है। कुटीर उद्योग बोर्ड 1948 में हुआ था, सिल्क बोर्ड 1949 और 1954 में लघु उद्योग बोर्ड। सातताल झील निम्नलिखित में से किस प्रदेश में स्थित है? तो सातताल अपने नैनीताल में हो गया, उत्तराखंड, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। होगेन क्लब, होगेन कल्ब जलप्रपात निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ये होगेन कल्ब जो राज्य जलप्रपात है ये आपका तमिलनाडु में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के उत्तरी मैदान में वर्षा शीत ऋतु में पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है, बिल्कुल सही बात है। और भारत के कोरोमंडल तट जो कि तमिलनाडु का तट है नीचे, उत्तर पूर्वी मानसून के कारण वर्षा होती है। तो दोनों ही कथन सही है। लौटता हुआ जो मानसून है उत्तरी पूर्वी मानसून, उसके द्वारा कोरोमंडल तट पर वर्षा होती है। और भारत का जो उत्तरी मैदान है यानी हमारा वाला जो एरिया है उसमें शीत ऋतु में जो वर्षा होती है वो पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है। यानी हमारा सही उत्तर हो जाएगा एक और दो दोनों सही है, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए, एल नीनो के प्रभाव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो एल नीनो जो प्रभाव है इसके संदर्भ में बताना है। परिसंचरण में विकृति उत्पन्न होती है, समुद्री जल में वाष्पन में अनियमितता को अनियमितता देखी जाती है। तो भूमध्य रेखीय वायुमंडलीय जो परिसंचरण होता है उसमें विकृति उत्पन्न होती है और समुद्री जल में वाष्पन में भी अनियमितता देखने को मिलती है। इसी वजह से मानसून भी आते हैं और मानसून एक तरह से जलवायु काफ़ी प्रभावित होती है एल नीनो से। तो सही उत्तर इस प्रश्न का है ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों कथन इसमें सही हैं, ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। जलोढ़ मिट्टी की क्या विशेषता होती है? यह नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी है, जिसमें पोटास की बहुलता होती है और सबसे ज़्यादा उपजाऊ होती है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। लेटराइट मिट्टी में किस पदार्थ की अधिकता पाई जाती है? लेटराइट मिट्टी में अधिकता पाई जाती है लौह ऑक्साइड और नाइट्रोजन की। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा।
अगला देखिए, निम्नलिखित युग्मों में से सही युग्म की पहचान कीजिए। सेरिकल्चर मधुमक्खी पालन, एपीकल्चर रेशम कीट, ये उल्टा है, सेरिकल्चर रेशम कीट पालन होता है, एपीकल्चर मधुमक्खी पालन होता है। पिसीकल्चर मत्स्य पालन होता है, ये सही है, ऑप्शन नंबर सी। विटीकल्चर जो है केंचुआ पालन नहीं होता है बल्कि अंगूर की खेती होता है, तो आपको ध्यान रखने हैं। अंगूर की खेती हो गया विटीकल्चर, मत्स्य पालन हो गया पिसीकल्चर जो कि सही सुमेलित है, सही उत्तर हमारा। एपीकल्चर मधुमक्खी पालन हो गया और सेरिकल्चर रेशम कीट पालन हो गया। अगला देखिए, खनिज अन्वेषण निगम का मुख्यालय निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? खनिज अन्वेषण निगम का मुख्यालय आपका है नागपुर में, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। द वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक की रचना निम्नलिखित में से किस अर्थशास्त्री ने की थी? द वेल्थ ऑफ नेशंस की रचना की थी एडम स्मिथ ने, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, अखिल भारतीय संघ की स्थापना निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा किया गया था? अखिल भारतीय संघ की स्थापना 1935 ईस्वी का जो भारत शासन अधिनियम है इसके द्वारा की गई थी। संविधान सभा की संचालन समिति के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? तो संचालन समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान के प्रारूप पर कुल कितने दिन बहस हुई थी? तो कुल 114 दिन तक संविधान के प्रारूप पर बहस हुई थी। संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय ध्वज को किस वर्ष अपनाया गया था? तो 22 जुलाई 1947 को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया था। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय संविधान में प्रस्तावना की भाषा निम्नलिखित में से किस देश से ली गई है? तो प्रस्तावना की भाषा हमने ली है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, भारतीय संविधान में शासन व्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारियों के वेतन एवं भत्तों आदि का उल्लेख निम्नलिखित में से किस अनुसूची में किया गया है? तो पहली अनुसूची है आपका भारत एक राज्यों का संघ होगा, दूसरी अनुसूची है उच्च अधिकारियों के वेतन एवं भत्ते। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए, विधि के समक्ष समता का अधिकार निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत व्यक्ति को प्राप्त है? तो विधि के समक्ष समता का अधिकार है अनुच्छेद नंबर चौदह, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत निवारक निरोध प्रावधान का उल्लेख किया गया है? तो ये निवारक निरोध प्रावधान जो है ये आपके अनुच्छेद 22 में है, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। राज्य का यह कर्तव्य होगा कि वह व्यक्ति के लोक स्वास्थ्य संबंधी सभी सुविधाएं प्रदान करे। इससे संबंधित दिशा निर्देश संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित हैं? तो ये आसान सा क्वेश्चन हो गया आपका, क्योंकि आर्टिकल 51 पता है आपका, इसमें क्या है, विदेश नीति है, भारत की विदेश नीति से संबंधित है। अनुच्छेद सैंतालीस इसका सही उत्तर है, क्योंकि यही आ, क्या है, छत्तीस से इक्यावन नीति निर्देशक तत्व हैं, तो नीति निर्देशक तत्वों का ये पार्ट होगा जो राज्य का कर्तव्य होगा कि लोक स्वास्थ्य संबंधी सारी सुविधाएं प्रदान करेगा। तो अनुच्छेद सैंतालीस का सही आंसर है। अनुच्छेद इक्कीस को आप ऐसे भी एलिमिनेट कर सकते हैं, ये मौलिक अधिकार है, और इक्यावन तो हम बोल चुके हैं इसमें क्या है, विदेश नीति है। अगला देखिए, भारतीय कार्यपालिका की शक्ति निम्नलिखित में से किसमें निहित है? तो कार्यपालिका की शक्ति राष्ट्रपति में निहित है, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति को अपराध के लिए क्षमादान करने की शक्ति प्राप्त है? तो आर्टिकल नंबर 72 हो गया, जिसमें राष्ट्रपति क्षमादान दे सकता है।
अध्यादेश का प्रभाव संसद सत्र शुरू होने के कितने सप्ताह तक रहता है? तो अध्यादेश, जैसे अध्यादेश लाया जाता है तो उसका प्रभाव जो है संसद सत्र जब शुरू हो जाता है तो उसके छः सप्ताह तक रहता है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। राज्यसभा में सदस्यों की संख्या अधिकतम कितनी हो सकती है? अधिकतम 250 हो सकती है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। राज्यों के महाधिवक्ता की नियुक्ति निम्नलिखित में से कौन करता है? तो महाधिवक्ता की नियुक्ति बताना है। महाधिवक्ता की नियुक्ति करता है क्योंकि राज्यों का है तो राज्यपाल करता है महाधिवक्ता की नियुक्ति। भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, सही बात है। और महालेखा परीक्षक सार्वजनिक धन का संरक्षक होता है, यह भी सही है। यानी एक और दो दोनों कथन सही हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए, भारत में नए राज्यों के निर्माण के लिए संविधान संशोधन किस विधि द्वारा संशोधन किया जा सकता है, यानी किस तरह से? तो साधारण विधि द्वारा होता है ये, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत के प्रत्येक राज्यों में उच्च न्यायालय की व्यवस्था का प्रावधान निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो प्रत्येक राज्य का एक उच्च न्यायालय होगा, यह कहा गया है अनुच्छेद नंबर 214 में। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण का गठन निम्नलिखित में से किस वर्ष किया गया था? तो केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण का गठन हुआ था उन्नीस सौ पिचासी में। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। राज्यपाल पद को भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से कौन से विशेषाधिकार प्राप्त हैं? वह अपने पद की शक्तियों के प्रयोग के लिए न्यायालय के प्रति उत्तरदायी नहीं है, बिल्कुल सही बात है। पदावधि में न्यायालय द्वारा आपराधिक कार्रवाई नहीं की जा सकती, जब तक राज्यपाल पद पर बने हुए हैं तब तक आपराधिक कार्रवाई उन पर नहीं हो सकती है। गिरफ्तारी का आदेश किसी न्यायालय द्वारा जारी नहीं किया जा सकता है, ये भी सही है। उपयुक्त सभी सारे के सारे कथन राज्यपाल से संबंधित ये सही है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, बिल्कुल सही है। प्रधानमंत्री के सदस्यों की संख्या लोकसभा की कुल संख्या का 20% से अधिक नहीं होनी चाहिए, 20% नहीं बल्कि 15% से अधिक नहीं होनी चाहिए, तो दूसरा कथन गलत हो गया। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है, ये भी सही है, यानी सही हो जाएगा हमारा पहला और तीसरा, तो यानी केवल एक और तीन सही है। ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर हो जाएगा। संसदीय कार्रवाई में प्रश्नकाल का समय निम्नलिखित में से क्या निर्धारित किया गया है? तो प्रश्नकाल का समय निर्धारित किया गया है संसद का पहला घंटा। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? प्रथम प्रथम संशोधन अधिनियम संपत्ति अधिग्रहण, चौथा संशोधन अधिनियम किसी व्यापार को राष्ट्रीयकृत बनाने का राज्य को अधिकार, दसवां संशोधन अधिनियम दादरा नगर हवेली को भारत में जोड़ना और तेरहवां संशोधन अधिनियम केरल को राज्य का दर्जा। तो तेरहवां संशोधन अधिनियम जो है केरल से संबंधित नहीं है बल्कि नागालैंड से संबंधित है और नागालैंड को इसके तहत जो है विशेष राज्य का दर्जा दिया गया है। तो नागालैंड को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया तेरहवां संविधान संशोधन के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जो कि सुमेलित नहीं है। सिंधी भाषा को आठवीं अनुसूची में किस संविधान संशोधन द्वारा शामिल किया गया? आपको ध्यान होगा 1967 में सिंधी भाषा को जोड़ा गया था आठवीं अनुसूची में, तो 67 में इक्कीसवां संवैधानिक संशोधन।
भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश निम्नलिखित में से कौन थे? तो सबसे आसान प्रश्न हीरालाल जे कानिया थे, ऑप्शन नंबर ए। पर्यावरण एवं वन मंत्रालय का सृजन निम्नलिखित में से किस वर्ष किया गया था? पर्यावरण और वन मंत्रालय का सृजन बताना है, ये किया गया था आपका 1985 में, 1985 में। अगला प्रश्न देखिए, मानव भूगोल के जन्मदाता की संज्ञा निम्नलिखित में से किससे प्रदान की गई है? तो मानव भूगोल के जन्मदाता कहा जाता है रेडजेल को, Frederick Ratzel, option number A सही उत्तर हो जाएगा। विश्व की सर्वाधिक अवसाद परिवहन निम्नलिखित में से कौन सी नदी करती है? अब इनमें से बताना है, अगर इसमें नाइल होती तो नाइल सबसे ज़्यादा अवसाद परिवहन करती है, नील नदी, और इनमें से जो है येलो नदी, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। भोपाल गैस त्रासदी निम्नलिखित में से किस गैस रिसाव के कारण हुई थी? तो भोपाल गैस त्रासदी ये बार बार पूछा जाता है प्रश्न, मिथाइल आइसोसाइनाइड। भारत में गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत विभाग की स्थापना हुई थी 1982 में, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस सम्मेलन में एजेंडा 21 को अपनाया गया था? तो ये अपनाया गया था पृथ्वी सम्मेलन में उन्नीस सौ बयानवे में, जो कि कहाँ हुआ था? रियो सम्मेलन भी जिसे कहते हैं, रियो डी जेनेरो में। अगला देखिए, गहन पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग निम्नलिखित में से किसने किया था? गहन पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग किया था अर्नीज नेस ने, ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर हो जाएगा। अर्नीज नेस करके ऐसे कहीं पे लिखा हुआ आपको नाम मिलेगा, अर्नीज अलग नेस अलग, तो अर्नीज नेस, ये भी सही है, ये भी सही है। अगला देखिए, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऊर्जा का रूपांतरण किस रूप में होता है? तो प्रकाश संश्लेषण में ऊर्जा का रूपांतरण होता है रासायनिक ऊर्जा में, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, सर्वाधिक स्थिर पारिस्थितिक तंत्र के रूप में किसे जाना जाता है? तो सबसे ज़्यादा स्थिर पारिस्थितिक तंत्र होता है सागर का पारिस्थितिक तंत्र। अगला देखिए, ज्वालामुखी के फटने से निम्नलिखित में से कौन सा पारिस्थितिक तंत्र सर्वाधिक प्रभावित होगा? तो कौन सा इन चक्र दिए गए हैं, ऑक्सीजन चक्र, फास्फोरस, कार्बन और जलीय चक्र। तो ज्वालामुखी फटने से फास्फोरस चक्र सर्वाधिक प्रभावित होगा। तो फास्फोरस फसलों के लिए इंपॉर्टेंट है, तो फसलों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान यहाँ पर देखने को मिलेगा। पौधे मृदा से अपनी जड़ों द्वारा किसी रूप में फास्फोरस को ग्रहण करते हैं, किस रूप में, किस रूप में फास्फोरस को ग्रहण करते हैं? तो ये करते हैं ऑर्थोफॉस्फेट के रूप में, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। क्षारीय मृदा को सुधारने के लिए किस खनिज का उपयोग किया जाता है? तो अगर मृदा क्षारीय है तो उसको ठीक करने के लिए हम यूज़ करते हैं पाइराइट का, पाइराइट का एफ ई एस टू इसका सूत्र होता है, ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। अगला देखिए, किस भूकंपीय लहर द्वारा पृथ्वी पर सर्वाधिक विध्वंस होता है? तो सबसे विनाशकारी जो लहरें होती हैं वो एल वेव होती हैं। हमने एक वीडियो में डिस्कस भी किया था P P wave, S wave, L wave के बारे में। तो एल वेव जो होती हैं सबसे विनाशकारी होती हैं। महासागरों में लवणता का मुख्य कारण निम्नलिखित में से क्या होता है? तो महासागरों में लवणता का मुख्य कारण क्या होगा? नमक होगा, sodium chloride, option number B सही उत्तर हो जाएगा।
दरियाई गधा पाया जाता है, तो दरियाई घोड़ा आपने सुना होगा, लेकिन दरियाई गधा भी पाया जाता है और ये अफ्रीका में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। पार्कलैंड घास कहाँ पाई जाती है? पार्कलैंड घास बताना है, यह भी पाई जाती है अफ्रीका में। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। सेंटर फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन कहाँ स्थित है? तो एनवायरमेंटल एजुकेशन का सेंटर स्थित है आपका अहमदाबाद में। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी, तो ये 1916 में, 1916 में की गई थी जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। लंबाई का एसआई मात्रक, लंबाई का एसआई मात्रक मीटर हो गया आपका। अगला देखिए, दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? तो सबसे बड़ी इकाई दूरी। प्रकाश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रकाश दोहरी प्रकृति की ऊर्जा है, सही है। प्रकाश के फोटोन सिद्धांत को आइंस्टीन ने प्रतिपादित किया था, तो यह भी सही है और यह भी सही है। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। एक और दो दोनों कथन सही है। आकाश का नीला रंग प्रकाश की निम्नलिखित में से किस परिघटना के कारण दिखाई देता है? तो आकाश का नीला रंग प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। प्राथमिक सेल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्राथमिक सेल का मतलब जो सेल हम जैसे घड़ियों में यूज करते हैं, तो इसका इस सेल का केवल एक बार प्रयोग हो सकता है, सही बात है। और वोल्टेज सेल प्राथमिक सेल का उदाहरण है, वोल्टेज सेल इसी सेल को कहते हैं हम, तो ऑप्शन नंबर सी इसका भी सही उत्तर हो जाएगा। धारा और विभवांतर के बीच संबंध की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो धारा और विभवांतर के बीच संबंध की खोज किसने की थी? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा यहाँ पर option number A, George Simon Ohm ने। ओम का नियम आपने पढ़ा होगा। में से किसने की थी? विद्युत आवेश की खोज बताना, इनमें से किसने की थी? बेंजामिन फ्रैंकलिन ने की थी। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, किसी विद्युत चालक में उत्पन्न प्रतिरोध किस बात पर, किस पर निर्भर करता है? तो विद्युत चालक पर जो प्रतिरोध होता है वो किस पर निर्भर करता है? सही उत्तर आपका हो जाएगा चालक पदार्थ की प्रकृति पर भी, ताप पर भी और लंबाई पर भी, उपयुक्त सभी इसका सही उत्तर हो जाएगा। मात्रक बताना है। चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक होता है टेस्ला। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग किया जाता है पेट्रोलियम शोधन में, सही है। विस्फोटक बनाने में भी किया जाता है और औषधियाँ बनाने में भी किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। मिट्टी में अम्लीयता दूर करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो मिट्टी में अम्लीयता दूर करने के लिए बताना है इनमें से किसका उपयोग किया जाता है। सही उत्तर है आपका calcium hydroxide. Option number C सही उत्तर हो जाएगा। मधुमक्खी के डंक से जलन किस कारण उत्पन्न होती है? यानी मधुमक्खी के डंक में मेथनोइक एसिड होता है, तो इस कारण जो है जलन उत्पन्न होती है। दांत का एनामल निम्नलिखित में से किस पदार्थ से बना होता है? तो दांत का एनामल बना होता है कैल्शियम फॉस्फेट से। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, वास्तविक विलयन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह दो या अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण होता है वास्तविक विलयन। जैसे अगर नमक और पानी को आप घोल देंगे तो वो क्या हो गया, एक तरह से वास्तविक विलयन है। इसमें कण आणविक आकार वाले होते हैं, तो आणविक आकार वाले कण होते हैं, ये भी सही है। यानी दोनों ही कथन सही है, एक और दो दोनों कथन सही है।
कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, इनमें से किसने कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? स्लाइडेन भी दिया है, स्वान भी दिया है, अलग अलग दिए हैं, दोनों ने ही किया था। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। कोशिका झिल्ली किन पदार्थों से मिलकर बनी होती है? तो कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन से मिलकर बनी होती है कोशिका झिल्ली। ए और सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, विषाणु की खोज निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने की थी? तो विषाणु की खोज की थी इवानोव्स्की ने। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। मानव शरीर में सबसे बड़ी हड्डी ये फीमर की होती है, जांघ की हड्डी। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है तो थायराइड ग्लैंड जो है आपकी सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि होती है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, रुधिर परिसंचरण तंत्र के प्रमुख कार्य हैं। तो रुधिर यह पोषक पदार्थों को शरीर के विभिन्न भागों तक परिवहन करता है, सही है, ब्लड के थ्रू। और यह हार्मोन हार्मोन भी क्या करते हैं, अंतःस्रावी ग्रंथि से लक्षित अंग तक, यानी जिस अंग तक पहुंचाना है उस अंग तक पहुंचाता है, ये भी रुधिर के द्वारा ही होता है कार्य। तो दोनों ही कथन सही है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, एक और दो दोनों सही। एड्स रोग निम्नलिखित में से किन कारणों से हो सकता है? संक्रमित रक्ताधान, यानी संक्रमित अगर ब्लड चढ़ाएं दूसरे व्यक्ति को तो भी हो सकता है। असुरक्षित अगर यौन संबंध बना रहे हैं तो भी एड्स हो सकता है। और संक्रमित सुइयों का अगर साझा इस्तेमाल दूसरे व्यक्ति को भी उसी सुई का यूज़ कर रहे हैं तो भी हो सकता है, यानी ऑप्शन नंबर डी। ये सारे के सारे कारण हैं जिनसे एड्स रोग फैल सकता है। अगला देखिए, किसी पादप की जड़ों में ऑक्सिन अम्ल अधिक होने पर पादप पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है? तो अगर ऑक्सिन अम्ल की अधिकता हो जाती है तो पादप की वृद्धि में कमी हो जाती है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? अब इनमें देखिए, एंथोलॉजी पुष्पों का अध्ययन सही है, फॉरेस्ट्री में वनों का ही अध्ययन करेंगे, हिस्टोलॉजी में ऊतकों का ही अध्ययन करेंगे, और लिम्नोलॉजी में सूक्ष्म जीवों का अध्ययन नहीं किया जाता है। लिम्नोलॉजी में नदी, झीलें, ताल, झीलों में झील नदियों का अध्ययन किया जाता है लिम्नोलॉजी में। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, आंत ज्वर निम्नलिखित में से किस अंग को प्रभावित करता है? तो आंत ज्वर जो आपका प्रभावित करता है ये करता है आपको आंत को भी और प्लीहा को भी, ए और बी दोनों सही उत्तर है इसके। अगला देखिए, सुखंडी रोग। सुखंडी रोग ये थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए दे दिया है, कुल मिलाकर सूखा रोग है, किस विटामिन की कमी से होता है? तो एक तरह से रिकेट्स जो होता है विटामिन डी की कमी से, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। गलसुआ रोग का प्रमुख कारक है, ये मम्प्स वायरस होता है, गलसुआ रोग का कारक mumps virus, option number A सही उत्तर हो जाएगा। विलिसीन नामक औषधि, थोड़ा सा साइंस के क्वेश्चन है और साइंस के क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं जो प्री एग्जाम्स हमारे होते हैं। विलिसीन नामक औषधि निम्नलिखित में से किस रोग के उपचार के लिए इस्तेमाल होती है? तो विलिसीन नामक जो दवाई है ये तपेदिक के लिए होती है, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर करंट के कुछ एमसीक्यू मिलेंगे आपको। राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव का चौथा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? तो ये किया गया था आपका नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा इसका।
पांचवा आसियान भारत व्यापार शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन निम्नलिखित में से कहाँ किया गया है? ये किया गया है कुआलालंपुर, और कुआलालंपुर जो है आपका, यह आपकी है मलेशिया की राजधानी। तो मलेशिया की राजधानी में, यानी अगर देश पूछा जाए तो मलेशिया ऑप्शन में आएगा तो मलेशिया आंसर करना है, कुआलालंपुर आ जाए तो कुआलालंपुर। और ये भी पूछा जा सकता है क्योंकि कुआलालंपुर चर्चा में है तो ये भी पूछ सकता है आपको मलेशिया की राजधानी का नाम क्या है। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका। विश्व के सबसे लंबे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन भारत में किस स्थान पर किया गया? तो हुबली में विश्व का सबसे लंबे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया गया है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा इसका। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रधानमंत्री ने सेवन पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क स्थापित किए जाने की घोषणा की है, ये बिल्कुल सही बात है। और इस टेक्सटाइल पार्क को 2023 से 31 तक पूरा किया जाएगा, तो ये गलत है। दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस का लक्ष्य रखा है कि दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक इस, इस टेक्सटाइल पार्क को जो लक्ष्य है इसको पूरा किया जाएगा। तो सत्ताईस अट्ठाईस है, यानी दूसरा वाला कथन आपका गलत है, तो केवल आपका एक सही है, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, भारत की पहली व्यवहार प्रयोगशाला, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है कि व्यवहार से संबंधित प्रयोगशाला का स्थापित की जाएगी आपके जयपुर में। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है इसका। देश का सबसे बड़ा लिक्विड मिरर टेलीस्कोप, अब उत्तराखंड करंट अफेयर्स अगर आप फॉलो करते आए हैं तो हमने हर महीने के करंट अफेयर्स वहाँ पर डिस्कस किए हैं और उन्हीं से ये क्वेश्चन है। और उत्तराखंड करंट अफेयर्स का वीडियो आपको ज़रूर देखना चाहिए मंथली, क्योंकि उसमें केवल उत्तराखंड के नहीं बल्कि नेशनल इंटरनेशनल के एमसीक्यू, पचास एमसीक्यू और थ्योरी सेक्शन अलग से डिस्कस किया जाता है। जो उत्तराखंड के लिए थ्योरी सेक्शन और Practice Set जो हम लगाते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन का, वो उत्तराखंड प्लस इंटरनेशनल नेशनल सारे मिला के पचास क्वेश्चन हर मंथ हम डिस्कस करते हैं। तो लिक्विड मिरर टेलीस्कोप जो फॉलो करते हैं आसानी से इसका उत्तर दे सकते हैं, नैनीताल में ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। अगला देखिए, हर पेमेंट डिजिटल अभियान का शुभारंभ निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा किया गया है? तो सही उत्तर है इसका Reserve Bank of India, option number D. अगला देखिए, भारत के रिजर्व बैंक ने द्विपक्षीय व्यापार में भारत के साथ व्यापार निपटान में किस देश के राष्ट्रीय मुद्राओं के उपयोग को मंजूरी दी है? सही उत्तर है इसका ऑप्शन नंबर ए, तंजानिया के साथ ये समझौता किया था। कार्बन डाइऑक्साइड को समुद्र के नीचे भंडारित करने वाला पहला देश कौन सा है? पहला पहला प्यार भी याद रखना चाहिए और पहला जो भी होता है वो जरूर याद रखें, वो पूछा जाता है पेपर में। तो कार्बन डाइऑक्साइड को समुद्र के नीचे भंडारित करने वाला पहला देश है आपका डेनमार्क, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और डेनमार्क इसीलिए जो है, जो रैंकिंग होती है जैसे प्रदूषण वगैरह उसमें पहले नंबर पे रहता है, तो अक्सर बहुत अच्छा देश है। तो इन्होंने एक इनिशिएटिव लिया है कि कार्बन डाइऑक्साइड को समुद्र के नीचे भंडारित किया जाएगा। ऑप्शन नंबर सी डेनमार्क इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारत में फार्मेसी शिक्षा को प्रोत्साहन देने के लिए राष्ट्रीय फार्मेसी शिक्षा दिवस किस महान विभूति की जयंती के अवसर पर मनाया गया? तो ये महादेव लाल श्रॉफ हैं, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है इसका। निसार उपग्रह है, निसार, निसार, निसार का मतलब है आ, नासा और इसरो। तो दो दो एजेंसियों का संयुक्त उपक्रम है, तो इसरो और नासा का ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा आपका। अगला देखिए, लाल सिर वाले गिद्ध की दुर्लभ प्रजाति की खोज निम्नलिखित में से किस उद्यान में प्राप्त हुआ है? तो लाल सिर वाला दुर्लभ गिद्ध जो है ये विलुप्त होती हुई प्रजाति है एक, अभी हाल ही में दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में इसकी खोज की गई है। टाइम पत्रिका 2023 में विश्व की महानतम स्थानों की सूची में निम्नलिखित में से किन दो भारतीय स्थानों को शामिल किया गया है? तो शामिल किया गया है आपका एक तो मयूर मयूरभंज हो गया और लद्दाख हो गया। मयूरगंज लिखा है, मयूरभंज है इसका नाम, मयूरभंज उड़ीसा में है ये मयूरभंज, और लद्दाख। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, ब्रिटिश कंसल्टेंसी एजेंसी स्काईटैक्स ने विश्व के सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट की सूची में प्रथम स्थान किसे दिया है? तो ये दिया है हमद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त है? तो भारत का स्थान है 126, एक सौ छब्बीसवां स्थान भारत को जो है हैप्पीनेस रिपोर्ट में दिया गया है। सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट भारत में महिला और पुरुष 2022 के अनुसार भारत को 2036 तक लिंगानुपात होने की संभावना है। तो ये बताया नौ सौ बावन होने की। ये रिपोर्ट भी हमने करंट अफेयर्स के वीडियोज़ में डिस्कस की थी पिछले या पिछले के पिछले मंथ में। अगला देखिए, संयुक्त राष्ट्र ने विश्व जल दिवस 2023 को चिन्हित करने के लिए इस अभियान की शुरुआत की है? तो विश्व जल दिवस 2023 के लिए बी द चेंज अभियान की शुरुआत की गई है। अगला देखिए, भारत के लेखा महानियंत्रक के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो एस एस दुबे बने हैं भारत के लेखा महानियंत्रक। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस मंत्रालय को पोर्टर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया आपका स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय को। आठवें राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार वितरण में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो ये किया गया सुश्री है ये, सुश्री सिप्रा सिप्रा दास, सुश्री सिप्रा दास को। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। स्वाधीन प्रजा नामक साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन किसके द्वारा किया जाता था? किया जाता था ये स्वाधीन प्रजा जो है ये उत्तराखंड का है, विक्टर मोहन जोशी सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, उत्तराखंड जल विद्युत निगम निम्नलिखित में से कहाँ स्थापित है? तो उत्तराखंड जल विद्युत निगम आपका देहरादून में स्थापित है। अगला देखिए, केदारनाथ वन्यजीव विहार को किस वर्ष स्थापित किया गया था? केदारनाथ वन्यजीव विहार स्थापित किया गया आपका 1972 में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, देवप्रयाग को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो देवप्रयाग के लिए इंद्रप्रयाग भी कहा जाता है। उत्तराखंड के किस हिल स्टेशन को पहाड़ों की रानी हो गई आपकी मसूरी? ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, सरो नृत्य में नर्तक किन कथाओं को करतब दिखलाकर प्रस्तुत करता है? तो युद्ध कथाओं को करतब दिखलाकर प्रस्तुत करता है सरो नृत्य में, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, चौफुला क्या है? तो चौफुला एक नृत्य है, ये आसान सा प्रश्न है। सेंट जॉर्ज कॉलेज की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो सेंट जॉर्ज जो कॉलेज है आपका मसूरी में बहुत फेमस है, इसकी स्थापना आपके अठारह सौ तिरपन में हुई थी। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। मैक्स मूलर ने अपनी किस पुस्तक में गढ़वाली भाषा को प्राकृतिक भाषा का रूप माना है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो साइंस ऑफ लैंग्वेज जो है मैक्स मूलर की, गढ़वाली भाषा को उन्होंने प्राकृतिक भाषा का रूप इसमें माना है। तो ये हमने कुल 150 एमसीक्यू डिस्कस किए, आपने लेवल देख ही लिया होगा, बिल्कुल पीसीएस वाला लेवल है। और आपके कितने मार्क्स इसमें आए हैं ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो पसंद आता है तो अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें, लाइक करें वीडियो को। आपका फीडबैक हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है। और आपके डेढ़ सौ में से अगर आप 90 के करीब ला पा रहे हैं तो बहुत अच्छी आपकी तैयारी है। 90 प्लस का मतलब अबव देन मतलब बहुत ही अच्छी आपकी तैयारी है। तो आप बताइए कमेंट बॉक्स में कितना स्कोर आपका रहा, और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।